तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ परफेक्ट होममेड पनीर की रेसिपी और वो भी मेरे प्यारे से सब्सक्राइबर की डिमांड पे। तो ये देखिए हमने घर पे बनाया है एकदम सॉफ्ट सा पनीर, परफेक्ट paneer Recipe. तो चलिए मैं शेयर करती हूँ आपसे ये परफेक्ट पनीर बनाने की रेसिपी। तो यहाँ पे सबसे पहले एक पतीले में मैंने एक लीटर के करीब दूध ले लिया है। दूध आप भैंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने ये अमूल का दूध लिया है। और गाय का दूध काफ़ी पतला होता है तो उससे काफ़ी कम पनीर बनेगा, इसीलिए अगर आप पनीर बनाना चाहते हैं तो आप भैंस के दूध से बनाइए या फिर अमूल फुल मिल्क क्रीम दूध से आप बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे दूध में जो है उबाल आ चुका है। तो यहाँ पे डेढ़ नींबू का रस मैंने निकाल लिया है और जैसे ही एक उबाल आ जाए हम इसमें ये जो नींबू का रस है ये ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो आप इसमें दो चम्मच विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दूध फाड़ने के लिए। और आप अगर विनेगर और नींबू का रस दोनों नहीं है तो आप दो बड़े चम्मच दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इससे भी दूध जो है ये आसानी से फट जाएगा और पनीर इससे भी अच्छा बनेगा। तो देखिए आपके पास जो भी अवेलेबल है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दूध जो है ये सेपरेट होने लगा है, पानी सेपरेट होने लगा है और इस तरीके की जो ये मलाई है, जो पनीर है ये जमने लगा है। ये छेना इसे हम कहते हैं, इससे काफ़ी सारी मिठाइयाँ हम बना सकते हैं। तो देखिए इसको गैस को मैंने बंद कर दिया है और जो सारा ये पानी है ये ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पे एक मैंने बड़ा सा कटोरा ले लिया है, उसके ऊपर मैंने छन्नी रख दी है। साथ ही में एक कपड़ा हम ले लेंगे, कॉटन का आप कुछ भी कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं। मैंने ये रुमाल ले लिया है, वॉश किया हुआ रुमाल ये है। इसमें मैंने ये जो सारा दूध हमने बॉईल किया है, फाड़ा है, इसे हम ऐड कर लेंगे इस रुमाल में और इसे मैं अच्छे साफ़ पानी से एक बार वॉश कर रही हूँ ताकि ये जो नींबू का खट्टापन है ये निकल जाए और इसका सारा पानी हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आप इसकी एक पोटली बना दीजिए और जो नीचे ये कटोरा है, पतीला है, ये भर चुका है तो इसका जो सारा पानी है ये हम पहले पोटली में से ऐसे निकाल लेते हैं जितना भी इसमें एक्स्ट्रा का एक्सेस पानी है। और ये जो नीचे पानी है इससे आप आटा भी गूँथ सकते हैं, रोटियाँ बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी होता है। तो इससे आपकी जो रोटी पराठे हैं बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो ये जो पानी है मैं इसे साइड में रख देती हूँ और बाकी बचा हुआ भी जो पानी है हमारे पनीर में इसे हम ऐसे निचोड़ के निकाल लेते हैं। और इसकी पोटली जो है इस तरीके से मैं इसे दबा रही हूँ हल्का सा चपटा, ताकि जो पनीर है ये अच्छा शेप आ पाए इसमें। तो इस तरीके से मैंने इसे हल्के हल्के हाथों से दबा लिया है। और अब आप इस पर कुछ भी भारी वजन रख सकते हैं ताकि ये जो पनीर है बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैंने लोटे में पानी भर के रख दिया है पंद्रह मिनट तक। तो पंद्रह मिनट के बाद अभी हम इसे देख लेते हैं। पंद्रह मिनट में ये बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट बाद इसका सारा पानी निकल चुका है और ये हमने घर पे पनीर बनाया है। ताज़ा ताज़ा पनीर जो है ये एकदम रेडी है। तो मैंने इसे पाँच मिनट फ्रिज में भी रख दिया है ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाए और इसके पीसेस हैं जो बहुत ही अच्छे से कट पाए। तो ये देखिए जो हम पीसेस कर रहे हैं ये बहुत ही आसानी से कट रहे हैं, कितने नीट ये कट रहे हैं। तो आप इसे ज़रूर से पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखिएगा ताकि आपके जो पनीर के क्यूब्स हैं ये परफेक्टली कट पाएँ। फ्रेश पनीर होम मेड बन के एकदम रेडी है। आप बहुत सारी पनीर की डिशेस इससे बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि एक लीटर दूध में 200 ग्राम के करीब पनीर बनता है। तो आप प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए। Bye bye and take care. Thanks for watching.